नमस्कार दोस्तों, आप सभी के लिए बड़ी गुड न्यूज है because friends finally Delhi police के अंदर लेटेस्ट सरकारी गवर्नमेंट नौकरी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। सो दोस्तों, यह ऑल इंडिया गवर्नमेंट जॉब है। आप भारत के किसी भी राज्य से बिलोंग करते हैं तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। और दोस्तों, यह भर्ती केवल बारहवीं पास वालों के लिए, सैलरी आपकी बहुत ही हैंडसम यहाँ पे रखी गई है। पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये से लेकर इक्यासी हज़ार सौ रुपये पर मंथ आपकी सैलरी रहने वाली है। सो दोस्तों, आज का ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है because friends step by step हम संपूर्ण जानकारी आपको इस एक ही वीडियो में देने वाले हैं। अगर फिर भी आपके कुछ डाउट्स रहते हैं तो दोस्तों आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। दोस्तों, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट करें तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आगे आने वाला रोजाना ऐसी सरकारी गवर्नमेंट नौकरी का अपडेट आपको सबसे पहले प्राप्त हो जाए। सो दोस्तों, अभी आपका समय खराब नहीं करते हुए फटाफट आपको इसकी संपूर्ण जानकारी की तरफ ले चलते हैं। जैसा कि आप यहाँ पे जो है देख सकते हैं, यह भर्ती आपकी केवल हेड कांस्टेबल के लिए रखी गई दोस्तों। यह जो है मिनिस्ट्रियल पोस्ट है आपकी हेड कांस्टेबल की, जो दिल्ली पुलिस के अंदर काम करेगी। और दोस्तों, आप भारत सरकार के अंदर जो है काम करने वाले हो। यह भर्ती, इसका जो एग्जाम है एसएससी करवा रही है, यानी स्टाफ सिलेक्शन बोर्ड। आप अधिक जानकारी के लिए इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। दोस्तों, इसकी जो सारे डाउट्स है आपके जो है वीडियो के अंत तक क्लियर हो जाएंगे। इस भर्ती में आप जरूर अप्लाई करिएगा अगर आप भी पाना चाहते हैं दिल्ली पुलिस के अंदर हेड कांस्टेबल की नौकरी। सो दोस्तों, फॉर्म भरने से पहले एक बार वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। इस भर्ती बा-, दोस्तों बात करूं आपके नंबर ऑफ वैकेंसीज की, तो यहाँ पे जो है कुल 835 भर्ती पे जो नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है, जिसमें इन्होंने अलग अलग कैटेगरी वाइज बांट रहे हैं। जैसा कि मेल के इन्होंने जो है पाँच सौ उनसठ पदों पे जो है नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है और फीमेल का वहीं जो है दो सौ छिहत्तर, यानी टोटल ओवरऑल पोस्टों की बात करें तो 835 पदों पे नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। सो दोस्तों, आपकी बात करें एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, तो यहाँ पे केवल आपसे दस बारहवीं पास मांगा गया। अगर आप टेन प्लस टू पास हैं तो दोस्तों आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आपकी ये मिनिस्टर पोस्ट है तो आपको दोस्तों टाइपिंग की बहुत ज़रूरत यहाँ पे रहने वाली है। अगर आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं तो आपका टाइपिंग का नॉलेज होना चाहिए तीस वर्ड पर मिनट इंग्लिश के लिए, वहीं पच्चीस वर्ड पर मिनट हिंदी के अंदर अगर आपको टाइपिंग आती है तो दोस्तों आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों, अधिक जानकारी के लिए आप इनका ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी विजिट कर सकते हैं जो हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है। आप वहां से आसानी से इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, देन इसको जो है रीड कर सकते हैं। और दोस्तों, अब बात करें आपके एप्लीकेशन फीस की, तो अगर आप जनरल ओबीसी या ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स हैं तो आपके लिए फॉर्म फीस मात्र सौ रुपये रखी गई है। वहीं अगर आप एससी एसटी कैंडिडेट्स हैं आपके लिए बिल्कुल फ्री रखा गया है। और अगर आप पीडब्ल्यूडी फीमेल कैंडिडेट्स हैं तो भी दोस्तों आपके लिए बिल्कुल फ्री रखा गया है। और आप एनी जो है एनी या जो है माध्यम से आप जो है यहाँ पे नेट बैंकिंग के माध्यम से या कार्ड के माध्यम से या आप जो है क्रेडिट कार्ड के माध्यम से भी पेमेंट जो है पे कर सकते हैं। सो दोस्तों, यह बहुत बड़ी बम्पर भर्ती है। इस भर्ती में दोस्तों अप्लाई जरूर करेगा अगर आप भी पाना चाहते हैं दिल्ली पुलिस के अंदर सरकारी और गवर्नमेंट नौकरी।
दोस्तों उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि ऐसे ही रोजाना आने वाला गवर्नमेंट सरकारी नौकरी का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो जाए। और दोस्तों अब बात करें आप कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स की। सो दोस्तों यह कल 17 मई 2022 को देर रात तक नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है और 16 जून 2022 तक आपका रजिस्ट्रेशन होने वाला है दोस्तों। यानी ऑल ओवर अगर बात करें आपकी फॉर्म की लास्ट डेट की, सो दोस्तों आपके फॉर्म की लास्ट डेट जो है 16 जून 2022 रहने वाली है। यानी आपके जो है मैक्सिमम या मिनिमम बात करें दोस्तों आपको एक महीने का समय दिया गया है, यानी देर रात कल जो फॉर्म जारी कर दिया गया है, इसका नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। आप आज से ही दोस्तों ऑलरेडी आवेदन स्टार्ट हो चुके हैं, इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे जो है आपका जो फॉर्म में अगर कुछ करेक्शन करना चाहते हैं, अगर आपने फॉर्म फिल कर दिया है अभी से पहले दोस्तों, तो भी आप इसमें जो करेक्शन कर सकते हैं दोस्तों, वो भी 21 से 25 जून 2022 तक। और दोस्तों यहाँ पर बात करें आपके सिलेक्शन प्रोसेसर की, तो आपको जो है टू फेजेस से यहाँ से गुजरना होगा। पहला आपका जो एक नॉर्मल एग्जाम होगा, देन आपका जो यहाँ पे फिजिकल भी होने वाला है। सो दोस्तों आपका एग्जाम सितंबर 2022 के अंदर हो जाएगा और एडमिट कार्ड जैसे ही इनके जो है आएंगे, इनके ऑफिशियल वेबसाइट पे डाल दिए जाएंगे या आपको जो है एसएमएस के माध्यम से या मेल आईडी के माध्यम से भी इसको जो है सूचना प्राप्त करवा दी जाएगी। सो दोस्तों हम भी आपको जो है सब संपूर्ण जानकारी जो है इसकी आपको जो प्रोवाइड करवा देंगे। दोस्तों इसमें बहुत ईजिली सिलेबस आने वाला है, तो वो भी हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है। आप अगर अप्लाई करना चाहते हैं तो एक बार इसकी संपूर्ण जानकारी जो है रीड कर सकते हैं। अभी बात करते हैं आपके दो दोस्तों एज लिमिट की। सो आप इसमें 18 से लेकर 25 साल तक अप्लाई कर सकते हैं। आप 18 साल के हो चुके हैं और 25 साल से कम है तो दोस्तों आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं और आप भी पा सकते हैं 2022 के अंदर सरकारी गवर्नमेंट नौकरी, वो भी दिल्ली पुलिस के अंदर हेड कांस्टेबल की। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक जरूर करें और ऐसे ही रोजाना सरकारी गवर्नमेंट नौकरी की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए हमारे इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। और आज के लिए धन्यवाद।